हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2019 की Malayalam language action drama film Edakkad battalion 06। Edakkad battalion 06 को हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से डब किया गया है। फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है Swapnesh K. Nair ने। लीड रोल में आपको देखने को मिलेंगे tovino Thomas, Samyuktha Menon. कहानी की बात करें तो शफीक मोहम्मद, जिसका रोल प्ले कर रहे tovino Thomas, जो एक आर्मी ऑफिसर है और कुछ दिनों की छुट्टी लेकर वो घर आए हुए और गांव में वो सभी को हेल्प करते रहते, सभी लोगों की ज़रूरत पूरी करते रहते और उनको कई मुसीबतों से बचाते रहते। लेकिन एक समय ऐसा आता है कि आर्मी ऑफिसर का ओवर यूज़ होने लगता है। इसके बाद फिल्म में किस तरह से सिचुएशन को दिखाया हुआ है, साथ ही में नेशनलिज्म को किस तरह से हमारे सामने पेश किया हुआ है, वही सब चीज़ें फिल्म की कहानी बनाती है। इस फिल्म की कहानी की बात करें तो कहानी काफ़ी बेसिक सेट की हुई है। उसके ऊपर जो डायरेक्शन है, नरेशन देखने को मिलता है वो एवरेज वाला देखने को मिलता है। जिस तरह से स्क्रीन प्ले चलाया हुआ है वो आपको फिल्म के प्रति उतना एंगेजिंग नहीं रखता है। फिल्म के साथ आप कनेक्ट नहीं हो पाते हो। जो सीक्वेंस, जो सीन्स दिखाने की कोशिश की है, उसमें जो इमोशंस क्रिएट करने की कोशिश किए हुए वो नहीं हो पाता है। पूरी फिल्म आखिर में जाके हमें कनेक्ट करने की कोशिश करती है। फिल्म का आखिरी का जो 15-20 मिनट है वो फिल्म का काफ़ी बढ़िया सीक्वेंस है। वहाँ पे परफॉर्मेंसेस भी बढ़िया है, नरेशन भी बढ़िया है। साथ ही में जिस तरह से उन सभी चीज़ों में एक इमोशंस क्रिएट करने की कोशिश की हुई है वो हमें ज़रूर कनेक्ट करती है। लेकिन उसके पहले के जो डेढ़ घंटे है वहाँ पे फिल्म पूरी तरह से फ्लैट जाती है। इसके अलावा सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो बढ़िया है। जिस तरह से विजुअल्स हमें देखने को मिलती है वो फिल्म को थोड़ा बेटर बनाने की कोशिश कर रहे थे। फिल्म के म्यूजिक की बात करें तो बैकग्राउंड स्कोर डिसेंट देखने को मिलता है। वहीं पे फिल्म के गानों की बात करें तो एक आध गाना ही आपको पसंद आएगा, बाकी फिल्म में उतना कुछ खास नज़र नहीं आ रहा था। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करते हैं फिल्म के लीड एक्टर यानी कि tovino Thomas, जो शफीक मोहम्मद कैप्टन का किरदार प्ले करते हुए नजर आते हैं, उन्होंने अपने कैरेक्टर में एक हीरोइक सोल्जर वाला रोल प्ले किया हुआ है, वो काफ़ी बढ़िया तरीके से उन्होंने डिलीवर किया हुआ है। इसके अलावा फिल्म की लीड एक्ट्रेस यानी कि Samyuktha Menon, वो अपना कैरेक्टर काफ़ी बढ़िया तरीके से डिलीवर करती हुई नजर आती है। उनका जो नैना फातिमा वाला किरदार था उसमें उन्होंने बखूबी अपना काम बढ़िया तरीके से दिखाया हुआ है और उनकी जो केमिस्ट्री थी tovino Thomas के साथ वो काफ़ी बढ़िया तरीके से स्क्रीन पे दिखाई हुई है। इसके अलावा बाकी के सपोर्टिंग कास्ट फिल्म में डिसेंट तरीके से अपना किरदार निभाते हुए नजर आते हैं। तो मैं 2019 की Malayalam language action drama film Edakkad battalion 06 film को 5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। तो कुल मिला के बात करें इस फिल्म में लीड पेयर की परफॉर्मेंस बढ़िया है, लेकिन इसके अलावा जो स्टोरी है, जो नरेशन है वो आपको उतना एंगेजिंग नजर नहीं आएगा। फिल्म के आखिरी के 15 मिनट काफ़ी शानदार है, लेकिन उसके लिए पहले का डेढ़ घंटा आपको झेलना पड़ेगा। जिस तरह से इंडियन आर्मी को एक ट्रिब्यूट देने की कोशिश की हुई है उसको काफ़ी स्ट्रेच कर दिया है, उसको खींच के दिखाने की कोशिश की हुई है। तो ओवरऑल बात करें तो आप tovino Thomas के लिए फिल्म देखना चाहते हो तो देख सकते हो, अदरवाइज फिल्म में उतना कुछ आपको डिफरेंट या फिर इतना बेहतरीन देखने को नहीं मिलेगा। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। I hope आपको रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और आप इस फिल्म को देखते हो तो फिल्म देखने के बाद हमें comment करिए कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.